Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बनाएँगे हरी मटर का निमोना, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है और बनाना तो बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने गैस पे एक पैन रख दिया है। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। आप किसी भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो तेज़ पत्ते डाल देंगे। और यहाँ मैंने प्याज, टमाटर, अदरक, मिर्च, लहसुन और जीरा धनिया का पेस्ट बना के ले लिया है। आप चाहें तो जीरा धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसे मिलाते हुए मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए रोस्ट कर लें, ताकि मसाले अच्छे से तेल छोड़ दें और अच्छे से रोस्ट भी हो जाए। और पूरे चार मिनट हो चुके हैं और ये देख सकते हैं मसाले कितने अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। तेल भी बहुत अच्छे से छोड़ दिया और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है। अब यहाँ मैंने एक कप हरे मटर का पेस्ट बना के ले लिया था। ये देख सकते हैं मैंने इसे कितना बारीक पीस लिया। इसे मसाले में डालेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इसमें आपको एक्स्ट्रा कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें आधा कप खड़ा मटर डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए रोस्ट करेंगे ताकि अच्छे से रोस्ट हो जाए और तेल भी छोड़ दे। और पूरे 12 मिनट हो चुके हैं और ये देख सकते हैं मटर कितने अच्छे से रोस्ट हो गया और साइड साइड से तेल भी छोड़ दिया है और खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और ये देख सकते हैं कितने अच्छे से पैन भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। इसमें हम तीन कप पानी डालेंगे, दो से तीन कप पानी डालें। आप अपने हिसाब से पतला या गाढ़ा कर सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे ऐसे ही पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। और पूरे छः मिनट हो चुके हैं और ये देख सकते हैं हमारा हरे मटर का निमोना बनके तैयार हो गया है। बहुत ही आसान है इसे बनाना और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट है। आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।